ओम शांति, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम इससे पहले कि शुरू करें, हम एक मिनट साइलेंस में बिताएँगे और परमपिता का आवाहन करेंगे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है वैल्यूज़ ऑफ लाइफ सीरीज़ में, जो इकतीसवां एपिसोड है। आज बहुत ही सुंदर दिन है, 22 जनवरी और 2022। बहुत सारे टूर्स हैं इसमें और ये जो है वो पवित्र मंत्र है, पवित्र महीना है जनवरी का, जिसमें हम बहुत सारा पुरुषार्थ करते हैं इस रूहानी यात्रा पर। हमने ये वैल्यू ऑफ ओबीडियंस, आज्ञाकारिता का गुण इस बार सेलेक्ट किया है, क्योंकि इसका बहुत महत्व है, इस गुण का बहुत महत्व है रूहानी यात्रा पर, जिसमें कि हम आज्ञाकारी बनते हैं बड़ों की तरफ, टीचर की तरफ और अपने बड़ों की तरफ, अपने घर में और अपने गुरुओं की तरफ भी, और अपने आध्यात्मिक हीरो जो हमारे रहे हैं उनके उनके भी आज्ञाकारी बनते हैं और इस गुण को अपने में अपनाते हैं। और संतोष दीदी हमें बहुत अच्छी तरह से इसके बारे में बताने वाले हैं। मैं जो है इस स्क्रीन स्टॉप करता हूँ और मैं संतोष दीदी का वेलकम करना चाहूँगा। मैं क्लाउडिया बहन से कहूँगा कि उनका स्वागत करें। ओम शांति, गुड मॉर्निंग। वैंकूवर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। कहीं पर आप बैठे हैं, वहाँ पर दोपहर है तो गुड आफ्टरनून और गुड इवनिंग। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इन फ्लावर से हम आपका स्वागत करते हैं। इन फूलों से लाल और सफ़ेद रंग हमारे फ्लैग में है, हमारे झंडे में है। हम सबकी तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। हमें बहुत ज़रूरत है आपसे सुनने की इस आज्ञाकारिता के गुण के बारे में, ना ना सिर्फ की रूहानी यात्रा की तरफ, बल्कि अपने जीवन में, किसी भी जीवन के भाग में हमें आज्ञाकारी होना ज़रूरी है। तो हम बहुत आ, वेट कर रहे हैं आपका कि आप हमें इसके बारे में बताएँ। Thank you Claudia बहन, आपका शुक्रिया बहुत बहुत। हमें पता है कि संतोष बहन पहले भी एक दो बार आ चुके हैं। ये जो हैं Russia में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं कल्चरल और एजुकेशनल नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, पीटर्सबर्ग में ये वहाँ पर डायरेक्टर हैं और ये जो हैं जॉइंट रीजनल डायरेक्टर हैं ब्रह्मा कुमारी के सर्विसेज में, जो कि रश, ना सिर्फ Russia में बल्कि बाल्टिक रीजन में भी हैं, जहाँ सी I S reason में, जिसे कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट कहते हैं, वो एशिया का रीजन है। हम बहुत बहुत आभारी हैं बहन के, जो बहन है इनका जन्म दिल्ली में हुआ था और इनको प्रेरणा मिली थी आध्यात्मिकता में आने के लिए। ये यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुई हैं दिल्ली के और इन्होंने बीएससी ऑनर्स में जूलॉजी में इन्होंने बीएससी ऑनर्स किया है। तो इन्होंने जो हमें फ्रॉग एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया था वो हमें याद आता है कि वो बहुत ही अनोखा है कि Brahma Kumaris Russian academic science ने इनको 1989 में वहाँ पर इनका स्वागत किया था, इनको बुलाया था। तो बहन हमारी बहुत बहुत उन्होंने वहाँ पर ये सर्विसेज बहुत शुरू करी थी। कुछ लाइनें मैं दीदी के बारे में कहूँगा। जो बहन है वो रॉयल्टी और शांति की स्वरूप हैं और परमात्मा की तरफ से उनको बहुत सारी लॉयल्टी मिली है। अपने पास से उनके पवित्रता के प्रकंपन निकलते हैं और इसके अंदर हम अपने आप की वास्तविकता को देख सकते हैं। तो ये जो आज आज्ञाकारिता का टॉपिक है, इसके ऊपर भी मैं कुछ कहना चाहूँगा। जो ओबीडियंस है, आज्ञाकारिता है, एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा है टॉपिक है, जिसमें कि हम सभी मिलकर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। खुशी, शांति और प्रेम हम इसमें बांटते हैं और जो हमें जीवन का सॉन्ग, जीवन का गाना जो है वो एक मुरली की तरह चलता है, तो दुनिया के जो शोर हैं वो चुप हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और कोई भी लड़ाई झगड़ा जो है जीवन में नहीं रहता। मेरा चेहरा बहुत हर्षित और सुंदर हो जाता है और मैं महसूस करना शुरू करता हूँ उड़ती कला के बारे में, उड़ती कला में जैसे कि मैं एक पैराशूट में हूँ। और जो लोग मुझे सुनना चाहते हैं और वो मुझे कहते हैं आप अपने आप को अनम्यूट करें और हम आपको सुनना चाहते हैं, और जीवन ऐसे सुंदर और स्मूथ हो जाता है जैसे कि हमने रीबूट का बटन प्रेस किया हो। तो बहन अब आप अपना शुरू कर सकते हैं। कुछ मैं हाउस कीपिंग इंस्ट्रक्शंस देना चाहूँगा। मुझे हमेशा जैसे कहा जाता है कि हमारे पास सात भाषाओं में ट्रांसलेशन इस समय चल रही है, तो आप इंटरप्रिटेशन पर जाकर क्लिक कर सकते हैं और जो भी भाषा में आप सुनना चाहें वो आप सुन सकते हैं। तो जो इंडिया के टाइम के हिसाब से ये बातचीत साढ़े नौ बजे तक चलेगी और उसके बाद आप प्रश्न जो हैं वो पूछ सकते हैं पाँच दस मिनट पहले।
और मैं अब स्क्रीन शॉप स्टॉप करता हूँ शेयर करना। शुक्रिया बहन, आपका बहुत बहुत स्वागत है। Thank you. Okay, मैं बहुत खुश हूँ आप सबसे यहाँ मिलकर। आपकी सुबह है, गुड मॉर्निंग, और यहाँ पर इवनिंग है, चाहे सुबह हो या शाम हो, और जब भी हो, हम जब भी एक साथ होते हैं और एक दूसरे के साथ जब हम रूहानी बातें कर रहे होते हैं, आध्यात्मिक बातें कर रहे होते हैं, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जैसे ही आपने अपनी पोइट्री, अपनी पोएम को आज्ञाकारिता के बारे में ख़त्म किया, तो ऐसा लगा कि सारी बातें आपने इस इन चार लाइनों में समाहित कर ली हैं आज्ञाकारिता के बारे में। आपने तो कमाल ही किया है। जो भी इसने इसको लिखा है उसको बहुत बहुत उसका अभिनंदन है, उसका शुक्रिया है। बहुत अच्छा लग रहा है। मैं अपने आप को भाग्यशाली समझ रही हूँ कि मैं इस वैल्यूज़ ऑफ लाइफ सीरीज़ के प्रोग्राम में हूँ, स्पेशली ओबीडियंस का जो आज आज्ञाकारिता का वर्च्यू है। तो हमने पहले देखा है कि जो वर्च्यूज़ है, जो गुण हैं, अपने शास्त्रों में भी हमने पढ़ा है कि वो व्यक्तित्व के का गहना है। नहीं तो एक इंसान, एक व्यक्ति जो है बिना गुणों के कुछ भी नहीं है, वो एक स्टोन की तरह से है। अगर इंसान के अंदर गुण है वो ही एक हीरे की तरह चमकता है। अगर गुण नहीं है हमारे जीवन में तो हम बहुत ही साधारण और एक पत्थर की भांति हो जाते हैं। तो ये गुण जो हैं वो हमें बनाते हैं कि हमें हमें मशीनों से अलग बनाते हैं, हम इंसान बनते हैं, इंसानी आत्माएँ हैं। अगर अगर हम प्रैक्टिकली में देखा जाए, हम अब बिना गुणों के अपने जीवन में नहीं चले चल सकते, क्योंकि जो हमारे कर्म हैं फिर तो वो एक मशीन के चलने के जैसे ही हो गए। तो अगर हम ओबीडियंस के आज्ञाकारिता के बारे में देखें तो हम ये जो गुण है वो मशीनों में नहीं हो सकता। जैसे कि एक जैसे कि एक कॉफ़ी मशीन है, कॉफ़ी बनाने वाली है, वो एक सही अमाउंट में हमें कॉफ़ी बनाकर देती है और एक अलग तरह की कॉफ़ी जो भी हम चाहें वो बनाती है। लेकिन हम ऐसा नहीं कह सकते कि मशीन आज्ञाकारी है। हम ऐसा कह सकते हैं कि मशीन अपने आप चलती है और वो अपना कर्म करके हमें सही कॉफ़ी बनाकर देती है, लेकिन वो मशीन जो है वो उसको आ, एक, आप उसके अनुभव को नहीं बता सकती। हम उसमें हम ऑटोमेटिकली शब्द यूज़ करेंगे, नेचुरली शब्द यूज़ नहीं करेंगे। जैसे हम कहते हैं कि ये व्यक्ति स्वाभाविक आज्ञाकारी है, तो तो जो हम हैं, आत्माएँ हैं, जब हम गुणों के बारे में बात कर रहे हैं, हम हम नेचुरली जो हैं, स्वाभाविक तौर पे हैं, वो अपनी वास्तविकता से जुड़ जाते हैं। मशीन जो है वो अनुभव नहीं कर सकती, वो अनुभव भी नहीं कर सकती, ना खुश, खुशी आज्ञाकारिता की या दिव्यता की और गुणों की उसको महसूस नहीं कर सकती और वो जता भी नहीं सकती, हमें समझा भी नहीं सकती हैं। जैसे हम एक ब्रेड का लोफ बनाते हैं ब्रेड मशीन के अंदर, तो ऐसा नहीं कहा जाएगा कि अच्छा टीम वर्क रहा कि सारे मशीन के भागों ने अच्छी तरह से काम किया तो हम उनके लिए तालियाँ बजाएँ, ऐसा नहीं होता है। तो ब्रेड मशीन जो है वो कोई पार्टी भी नहीं मनाती है अपना कार्य ख़त्म करने के बाद, लेकिन हम जो हैं दिखाई नहीं देते, हम मशीनें नहीं हैं, पाँच तत्वों की बनी हुई ये शरीर जो है, ये शरीर में गुण नहीं है, आत्मा में गुण है। तो इसलिए बहुत ही, ये बहुत ही कमाल की बात है कि हम बात कर सकते हैं। हम जो एक आपने सीरीज शुरू करी है values of life, values of life, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि गुणों के बारे में जानना और उनको व्यवहारिक जीवन में लेकर के आना। आज का जो अनोखा गुण है, जो हमने पहले से ही बताया कि आज्ञाकारिता, आज्ञा आज्ञाकारिता क्यों अनोखा है अपने आप में, क्योंकि यह एक जो आज्ञाकारिता है वो एक इसमें जो है कोई अपना अपना निष्पक्ष निष्पक्ष एसेट है, ये निष्पक्ष गुण है और ये निष्पक्ष गुण है और ये इंसान से अलग होता है। नहीं तो जब आत्मा जो एक रूहानी शक्ति है, जब वो माता के गर्भ में ही होती है, तो अगर उस आज्ञाकारिता के इस गुण के बिना जो शरीर से निकलने वाली, जो एक बॉडी से हम निकल कर आते हैं, पैदा होकर आते हैं, हम ऐसा नहीं कहते कि हमें एक आर्म यहाँ चाहिए, एक आर्म वहाँ आती है, ऐसा नहीं होता। तो शुरू से ही ये जो जीवन की जब शुरुआत होती है, शरीर से शरीर जब बनता है, तो एक स्वाभाविक तौर पे ही जो एक गुण जो है वो शरीर जिस तरह का बना है वो उसी तरह से आके निकलता है। तो जो आज्ञाकारिता है उसका मतलब कहाँ पर और कैसे इस गुण को हम इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर, जैसे कि हम एक चाकू से सेब को काट कर सबको देते हैं और खुशी को बांटते हैं। और हम दूसरी तरह से नाइफ को, चाकू को यूज़ करके हम जो है उससे किसी को धमकी भी दे सकते हैं और डरा भी सकते हैं। तो हम चाकू को, नाइफ को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जैसे कि इस्तेमाल करने वाले के ऊपर निर्भर करता है कि वो नाइफ को किस तरह से इस्तेमाल करता है। तो ये जो आज्ञाकारिता है वो एक निष्पक्ष गुण है। तो इस अनोखे गुण को हम कहेंगे कि जैसे इसका मतलब है कि इसका एक जनरल मतलब है कि हम आ, किसी ने आज्ञा दी और हमने उसको माना। तो जैसे कोई व्यक्ति है, अगर कोई समय पर पहुँचता है तो क्या वो आज्ञाकारी है? अगर कोई ढंग से गाड़ी चलाता है, रूल्स को, नियमों को मानते हुए, तो क्या वो आज्ञाकारी है? क्या वो अच्छी चला, गाड़ी चलाने वाला आज्ञाकारी ड्राइवर है या आज्ञाकारी चलने वाला है? जैसे कि कोई समय पर काम पर आता है तो क्या वो आज्ञाकारी है? क्या हम ऐसा कहेंगे? तो अगर जैसे हम नियमों के आधार पर अपना जीवन चला रहे हैं तो क्या हम उसको आज्ञाकारी कहेंगे अपने काम पे? तो हम आज्ञाकारिता को तीन तरह की कैटेगरी में हम समझ सकते हैं। तो हम कहाँ पर और किसको हम, किसकी आज्ञा का हम पालन कर रहे हैं। तो जो इसकी परिभाषा है वो तो बहुत साधारण है, मतलब किसी ने आपको कुछ कहा और आपने माना तो वो हो गया आज्ञा का पालन करना, आज्ञाकारिता। तो एक तरह से देखना हो गया। और अगर हम अलग तरीके से देखें तो हमें देखना पड़ेगा तीन तरह के, तीन तरह से इसको हमें समझना पड़ेगा कि किसकी हम आज्ञा का पालना कर रहे हैं। मैं अपने जीवन के आधार पर, अपने अनुभव के आधार पे बताती हूँ कि राजयोगी जीवन का जो मेरा अनुभव रहा है उसके आधार पे मैं ये कहना चाहूँगी, सबसे पहले जो आता है आज्ञाकारिता परमपिता परमात्मा की, जो कि सबसे ऊपर से ऊंचे से ऊंचे हैं। तो हम कि कौन से परमात्मा के डायरेक्शन है, कौन से ऐसे हमें आज्ञा दी जाती है, परमात्मा ने हमें दी है, जो हमें उसका पालन करना है, ये एक अलग टॉपिक हो सकता है। तो आज्ञाकारी अपने परमपिता परमात्मा के और उसकी, उसके आज्ञा को मानने वाले, और आज्ञाकारी अपने, अपने बच्चों, अपने माता-पिता के, और तीसरे जो हैं हम आज्ञाकारी बनते हैं किसी अथॉरिटी के जहाँ पर हम काम करते हैं जो हमारे से बड़े हैं, या सरकारी अथॉरिटीज़ के भी हम ओबीडियंस आज्ञाकारी हो सकते हैं।
जहाँ पर कि हम काम करते हैं, उनकी आज्ञा का पालन करते हैं, जो हमारे से ओहदे में बड़े हैं, तो हम उनका जो एक अपना कार्य है उनकी आज्ञा के आधार पर करते हैं। तो इस गुणों को अपने जीवन में धारण करने के लिए मतलब है कि ज़्यादातर लोग ज़्यादातर समय क्या करते हैं कि सारे गुणों को इस ओबीडियंस के, आज्ञाकारिता के गुण के साथ साथ ही इसको ग्रेड में प्रैक्टिस करते हैं, यानी कि स्तर पर इसका अभ्यास होता है। इसलिए क्या होता है कि कभी-कभी ये कहना बहुत मुश्किल हो जाता है कि एक व्यक्ति के अंदर ये गुण है या नहीं है। और मजाक की बात और फनी बात ये है कि उस व्यक्ति को खुद भी नहीं पता होता कि वह वो उस गुण का पालन कर रहा है या वो गुण उसके अंदर है या नहीं। शायद उसके अंदर वो गुण है, मतलब कि बहुत ही हल्के स्तर पे, मतलब बहुत हल्का है। जैसे हरे रंग के बहुत सारे शेड्स होते हैं, तो ये जो गुण है, ये जो आज्ञाकारिता का गुण है, वो उसमें कौन से शेड में है। जैसे कि हम खुशी के गुण के बारे में बात करें, एक व्यक्ति आपके पास आता है, आपकी उसकी खुशी की जाहिर उसके उसके आने से, उसकी बात करने से हो जाती है। आप उससे पूछते भी नहीं हो कि क्या तुम खुश हो या नहीं, हम उसको देखकर और उसकी वाइब्रेशन को जानकर ही कह देते हैं कि वो खुश है। और दूसरा व्यक्ति आता है जिसके चेहरे से इतनी खुशी नहीं झलक रही है, तो हम उससे पूछते हैं कि क्या आप खुश हैं, तो हम उससे पूछते हैं, तो ज़्यादातर समय पर वो व्यक्ति जवाब देता है जिस पे आपको हैरानी होती है कि हाँ बिल्कुल, मैं तो बिल्कुल खुश हूँ। तो ऐसा जवाब पाकर हम अपने आप से पूछते हैं कि वो जब व्यक्ति हमें कहता है कि हाँ मैं तो बिल्कुल खुश हूँ, और हम बहुत हमें हैरानी होती है इस बात की, हम अपने आप से पूछते हैं कि क्या मतलब है खुशी का, एक्चुअल मतलब क्या है, सही मतलब क्या है, किसको हम खुश कहेंगे, इन दोनों व्यक्तियों में से कौन ज़्यादा खुश होगा, तो पहले वाले को या दूसरे वाले को। तो इसका मतलब कि इसमें खुशी में भी स्तर आ गया और हम उसकी धारणा करने में जो है हमारे स्तर हैं, लेकिन दोनों खुश हैं व्यक्ति, लेकिन वो नंबर वाइज हैं। इसी तरह से आज्ञाकारिता के गुण में और किसी भी गुण में हमारे में ग्रेडेशन है, यानी कि स्तर है।
अब मैं एक बहुत ही पुरानी बात जो कही हुई है उसको मैं बताती हूँ कि उसको क्या कहा जाता है कि जब हम आज्ञाकारी बनते हैं लेकिन पूरी तरह तक नहीं, पूरी तरह से नहीं। हम ये नहीं कह सकते कि वो व्यक्ति आज्ञाकारी नहीं है, लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि वो पूरी तरह से आज्ञाकारी है। तो ये जो बात है, ये जो कही हुई बात है, ये इसको पूरी तरह से समझाती है। जैसे कि हम कहें कि ये बात जो है आज्ञाकारी तो हैं लेकिन कुछ डिग्री तक हैं या नंबर वाइज हैं। जैसे कि ये कहावत है कि जिसे कहते हैं पंचों की बात सिर माथे पर, पर नाला पर नाला इधर से ही बहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि मैं पंचों की, यानी कि जो सरपंच होते हैं गांव में, उनकी बात मैं पूरी तरह से मानता हूँ, आज्ञा का पालन करता हूँ, लेकिन जो कि पांच सरपंच होते हैं गांव के, बड़े होते हैं, जो जो कि निर्णय लेते हैं किसी भी प्रॉब्लम या समस्या के बारे में, तो पंचों की बात तो मैं सर माथे पर रखूंगा, लेकिन पर नाला जो मेरा वो वहीं से निकलेगा, चाहे पड़ोसी को परेशानी हो या ना हो। तो ये किस तरह की आज्ञाकारिता है, इसको क्या कहेंगे कि यह आज्ञा का पालन करना हुआ? ये कौन सा शेड है आज्ञाकारिता का? तो यह प्रश्न आ सकता है। इसलिए जब हम देखते हैं कि किस तरह की धारणा है आज्ञाकारिता की, इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इन गुणों को अच्छी तरह से इनका डिस्कस करें और इनको समझें अच्छी तरह से, ताकि हम अपने हिसाब से इनको ना इस्तेमाल करें। तो इस तरह से मैं सोचती हूँ या इस तरह से आप सोचते हैं, ऐसा ना हो कि एक यूनिवर्सल, एक सारे सब जगह अप्लाई होने वाला नियम हो। तो हमें ये दिखाता है कि एक यूनिवर्सल, एक सबके साथ चलने वाली विधि है, जो कि मतलब वो व्यक्ति जो है वो उसमें सारे गुण उसके हिसाब से हों। तो अगर हम अगर हम गुणों को अपने अपने जीवन में स्तर के तौर पर निभा रहे हैं, तो इसी तरह से मैं ये कहना चाहूँगी सबसे पहले कि ये जो गुण है आज्ञाकारिता का, अभ्यास जो है इस आज्ञाकारिता का करना एक व्यक्ति से कहा जाता है कि जैसे ही कहा गया, जिस समय तुम्हें दिशा मिली, जिस समय तुम्हें इंस्ट्रक्शन दिए गए, उसी समय तुरंत के तुरंत उसको पालन करना है। लेकिन जब हम उसको डिले कर देते हैं या हम ये कहते हैं अच्छा मैं सोचता हूँ इसके बारे में और या इसको मैं बाद में करता हूँ, तो इसका मतलब अलग हो जाता है। अगर आप उसी समय वो आज्ञा को मानते हैं और उसका पालन करते हैं तो तो वो अलग हो गया। लेकिन हम कहते हैं नहीं मैं इसके बारे में सोचता हूँ, मैं बाद में करूँगा, तो इसका मतलब ये आज्ञाकारी नहीं हुआ, इसको हम आज्ञा का पालन करना नहीं कहेंगे। और स्पेशली जब ऐसा होता है, जब हमें जो हमें परम पिता परमात्मा हमसे कहते हैं और एक टीचर जब हमें कहते हैं कि कुछ करने के लिए, तो मतलब आज्ञाकारी का मतलब आज्ञा का पालन करना तुरंत के तुरंत उसी समय पर जब आज्ञा दी जा रही है। ऐसा देखा गया है ज़्यादातर कि क्या होता है कि हम जो जब आज्ञा का पालन करने में या अपने कर्म को करने में हम थोड़ा समय लगा देते हैं। जैसे किसी आज्ञा को मानना उसी समय जब हम मानते हैं तो वो जो एनर्जी निकल कर आती है उस आज्ञा के साथ जो वो एनर्जी का फ्लो आ रहा है हमारे पास, वो समय के साथ खत्म हो जाता है। तो उसी एक ही बार में हम उस आज्ञा का पालन करते हैं। लेकिन जब वो क्षण बदल जाता है तो मैं अपने हिसाब से सोचना शुरू करता हूँ कि ये मुझे करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और अपने मन में चिंतन सोच के बाद मैं उसको मानता हूँ या उसको मानती हूँ उस आज्ञा को, तो क्या होता है कि उसके अंदर जो है वो एनर्जी और कैलिबर यानी कि उसमें क्षमता जो है वो कम हो जाती है, उस चाहे वो कार्य छोटा सा ही है। तो ऐसा हजारों और लाख सैकड़ों बार देखा गया है। तो क्या होता है कि उस समय ग्रह जो होते हैं वो भी बदल जाते हैं। जैसे कि क्या होता है कि कोई इंटरव्यू के लिए जाता है और वो सिलेक्शन उसका नहीं होता, तो वो कहता है कि मेरे ग्रह आजकल ठीक नहीं चल रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरा व्यक्ति देने के लिए जाता है इंटरव्यू और उसका सिलेक्शन हो जाता है, तो क्या मतलब उसके ग्रह अलग हो गए। तो क्या इसका मतलब ये है कि ग्रह अलग होते हैं या वो ग्रह अलग-अलग हर एक के लिए काम करते हैं? ये ग्रह आते कहाँ से हैं?
तो यहाँ पर एक सूक्ष्म संबंध है कि जब आज्ञा दी जा रही है या जब कुछ करने को कहा जा रहा है, उसी आज्ञा का उसी समय पर मानना, तो हमें उस समय जो ग्रह होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं। तो ऐसा अभ्यास जो है, ये अभ्यास भी समय के साथ बहुत ज़्यादा संबंधित है। तो हमें इसके परिणाम में क्या मिलता है कि एकदम से जैसे हमने आज्ञा को माना, स्वीकार किया और उसका पालन किया, उसमें हमें शुभ भावना और शुभ कामना और दुआएँ हमें साथ में मिलती हैं। इसी तरह से ये होना चाहिए। कल सुबह से जैसे परमात्मा कहते हैं कि बच्चे सुबह जल्दी उठ करके अपने साथ में बैठो, अपने दिन को शुरू करने से पहले, अपने मन के घोड़ों को दौड़ाने से पहले अपने आप के साथ में बैठना सीखो। तो ये एक परमात्मा के ऑर्डर हैं, एक आज्ञा है और हम कहते हैं यस मेरे परम प्रिय परम पिता परमात्मा, मैं इस गुण का अभी से ही पालन करती हूँ। और जैसे ही मेरा ये कहना, स्वीकारना और मानना परमात्मा तक पहुँचता है तो मुझे बोनस के तौर पर एक, एक दुआएँ मिलती हैं और जो कि मुझे आगे बढ़ाती हैं। और ये जो है, मैं इस इस गुण का पालन इस तरह से करती हूँ, आगे भी वो बहुत चलता है। और एक और बात है कि मेरा जो रिस्पॉन्स है, मेरा जो मानना है, जो पालन करना है, वो बहुत सारे गुण जो हैं, जो आत्मा के बहुत सारे आध्यात्मिक गुणों की हम बात करते हैं, काम करने का गुण है या सामाजिक गुण है या और भी बहुत सारे गुण हैं, मे भी किसी व्यक्ति में वो सारे गुण नहीं हैं, लेकिन उसमें कोई विशेष गुण भी नहीं है, लेकिन अगर उसमें आज्ञाकारिता का गुण है, अगर वो आज्ञाकारी है तो उसको इतनी सारी दुआएँ मिलती हैं दूसरों के द्वारा कि वो अपने जीवन में सफलता का सफलता प्राप्त कर सकता है, दूसरों के साथ अच्छे रिलेशन बना सकता है, जो कि एक बहुत गुणवान व्यक्ति के अंदर होते हैं। क्योंकि कि क्योंकि किसी तरह से उसके अंदर ये आज्ञाकारी, वो आज्ञाकारी है या उसके अंदर ये गुण है या उसने उस गुण को अपनाया है, तो उसके अंदर ये हमेशा रहता है हाँ कहने की भावना। तो ये एक प्लस पॉइंट है इस गुण का। जब हम इसका अभ्यास बहुत लंबे समय तक करते हैं तो ये गुण ही हमें काफ़ी आगे तक लेकर जा सकता है।
तो जो अब आज्ञाकारी का, कारिता का जो गुण है वो हमारे जीवन में, तो पहला जो इसकी बात हुई कि मेरा जो आज्ञा मानने का तरीका है वो एकदम हो, तुरंत का तुरंत हो, तुरंत के तुरंत में आज्ञा का पालन करूँ। दूसरा, आज्ञा का पालन मैं खुशी से करूँ, किसी दबाव में आकर के नहीं। अगर मैं आज्ञा का पालन दुखी फेस से या दुखी मन से करता हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी दबाव की वजह से भी नहीं होना चाहिए। कोई मैं आ, कोई कंप्लेन करूँ मैं या ये कहूँ कि मुझे ऐसा करना पड़ता है या मुझे ऐसा मुझे जाना पड़ता है स्कूल या मुझे काम पे जाना पड़ता है, तो ऐसा ना हो। तो आज्ञाकारी, आज्ञाकारिता मतलब जो आज्ञा का पालन है वो खुशी के साथ करना चाहिए। लेकिन हमने बहुत सारे लोग अपने आसपास देखते हैं कि क्या उनके अंदर ऐसा आज्ञाकारिता है, क्या वो इस तरह के आज्ञाकारी हैं? तो ज़्यादातर समय पर क्या होता है कि जो यंगर जनरेशन है, युवा जो हैं, वो उनकी जो डिग्रीज वगैरह मिलती हैं उनको, क्योंकि उन्होंने जो है आज्ञा मानी है अपने पेरेंट्स की और अपने बड़ों की जो आज्ञा मानकर उन्होंने ये छोटे से छोटे काम पूरे किए हैं, तो क्या उसको हम कहेंगे, इस वृत्ति को क्या हम आज्ञाकारी कहेंगे? और फिर हम शिकायत करते हैं कि मैं अपने जीवन में छोटे बचपन से मैं बहुत ही ज़्यादा आज्ञाकारी रहा हूँ और मुझे बहुत सारी डिग्रीज मिली हैं। मेरा जीवन की वृत्ति यही रही है कि मैं आज्ञाकारी हूँ। मेरी आधे से ज़्यादा जीवन निकल चुका है और मैं ये शिकायत करता हूँ या करती हूँ कि मैं पूरा जीवन आज्ञाकारी रहा हूँ, रही हूँ, लेकिन मेरा जीवन उतना उतना सफलता मेरे जीवन में नहीं है। क्योंकि जो उन जो हमें आज्ञाकारिता के बदले में आ, शुभ भावना, शुभ कामना या हमें दुआएँ मिलनी थी, वो उतनी हमें नहीं मिली हैं दिल से। ये तभी मिलती हैं जब हम इसका अभ्यास इस नेचुरल स्वाभाविक तरीके से होती हैं, किसी दबाव के वजह से नहीं। तो दूसरी बात जो है मैं इसके बारे में कहना चाहूँगी आज्ञाकारिता के बारे में, तो जो आज्ञाकारी का मतलब या आज्ञाकारिता का मतलब फुल यानी कि पूरा संपूर्ण होना चाहिए।
जब हम गुणों को देखते हैं, गुण जो हैं वो हम स्तर के स्तर पर उनका उनका अभ्यास करते हैं, स्तर पर उनको यानी कि उसमें शेड हैं। तो जिस तरह से हम इस गुणों की धारणा अपने जीवन में करते हैं वो ठीक है, लेकिन जो सच है वो हमसे प्रकट नहीं होता है। हमें एटलीस्ट पता होना चाहिए कि क्या संपूर्णता क्या है उस गुण की, और वहाँ तक हमें पहुँचना है, उस गुण के संपूर्ण, हमारे उस संपूर्ण में पहुँचना है, संपूर्णता में पहुँचना है। हमें अपने पिता से द जो उन्होंने हमें गुणों का रास्ता दिखाया है उसका पूरा पूरा हमें किस तरह से उसको पूरी तरह अपने जीवन में उतारना है। तो आज्ञाकारिता मतलब आज्ञाकारिता संपूर्ण होनी चाहिए कि मैं ऐसा करूँ कि मैं कुछ तो बात मान लूँ और कुछ बात मैं ना मानूं, कितनी बात का आज्ञा का पालन करूँ और कितनी का ना करूँ, उसे आज्ञाकारिता नहीं करेंगे। जैसे मैं उदाहरण के तौर पे कहूँगी, जैसे मेरी माता मुझे बुला रही हैं और मुझे कह रही हैं अभी के अभी घर आ जाओ, आप बहुत देर से बाहर खेल रहे हैं, बहुत घंटे हो गए और अब आप आ जाओ। तो मैं आती हूँ अपनी मम्मी के बुलाने पर, लेकिन 20 मिनट के बाद। तो क्या ये आज्ञा का पालन हुआ? क्या पूरी तरह आज्ञा का पालन करना हुआ? ये भी एक स्तर हो गया आज्ञा के पालन करने का। मैंने ये नहीं कहा कि मैं आज्ञाकारी नहीं हूँ क्योंकि मैं घर नहीं आई। मैं घर तो आई, मैंने आज्ञा का पालन किया, लेकिन मैं थोड़ी देर बाद आई। तो उसका जो फल है, उस उस गुण, उस उस आज्ञा को पालन करने का, वो भी उतना ज़्यादा मुझे नहीं मिलता है। मैं बहुत इस इस मामले में मैं बहुत भाग्यशाली रही कि मुझे कोई सज़ा नहीं मिली, बट क्या मुझे प्रेम की अनुभूति हुई? क्या मुझे प्रेम मिला? मुझे उस समय सज़ा तो नहीं मिली कि मैं उस आज्ञा का पालन करने में मैंने देर लगा दी 20 मिनट की, तो क्या मुझे वो जो एक स्वाभाविक प्यार है वो मिलेगा? नहीं, ना तो मुझे सज़ा मिली ना मुझे प्रेम मिला। तो तो ये गुण जो हैं इस तरह का रोल हमारे जीवन में निभाते हैं। तो ये जब हम संबंध संपर्क में आते हैं अपने अपने परिवार में, अपने काम पर और दुनियादार दुनिया में लोगों के साथ, तो तो ये बिना कही हुई दुआएँ, बिना बोली हुई, बिना देखी हुई ये जो भावनाएँ हैं जो हमारे तक पहुँचती हैं, तो अंदर से जब कोई कहता है कि ये मेरा बहुत अच्छा बच्चा है या ये मेरी बहुत अच्छी बहन है, ये हमें बिना देखे और सुने हमारे तक पहुँचती हैं।
और हमारी आंतरिकता को भरती हैं। जितनी ज़्यादा ये हमारे पास होती हैं, हम कहीं पर बाधा का अनुभव नहीं करते, हमें कोई हमारे जीवन में रुकावट नहीं आती जीवन के किसी भी स्तर पर। तो यह सुंदरता है इस आज्ञाकारिता के गुण में। जब भी हम कोई अपनी ज़िम्मेदारी को निभाते हैं, कोई भी कार्य हमें दिया गया, हम बहुत सिंसियर होके और गंभीरता के साथ उससे करते हैं, जो कि आज्ञा का पालन हमें करना होता है, बिना रुके, बिना समय दिए तुरंत के तुरंत करते हैं। ऐसा भी नहीं कि कभी-कभी करें और कभी-कभी ना करें, तो उसका जो प्रत्यक्ष फल है, जो उसका रिजल्ट है, जो रिवॉर्ड है, वो किसी और तरीके से नहीं आता। वो सिर्फ लगातार लगातार अपनी अपनी जिम्मेवारी को हमेशा लगातार मानते हुए आता है। तो हमें जो है विश्वास हम दूसरों का जीत सकते हैं और एक हमें स्वच्छंदता का भी अनुभव होता है। हर कदम पर आपको कोई ना कोई रुकावट नहीं आती। ऐसा नहीं कि आप ऐसा नहीं कर सकते और ऐसा कर सकते हैं, ऐसा नहीं, क्योंकि आपकी कमिटमेंट है, आपने जो है ये कहा है कि मैंने ये कर्म को पूरा करना है, मेरा ये फ़क्र है, मेरी ये चिंता है कि मुझे इसको पूरा करना है, जो मुझे दिया गया है उसकी वजह से मुझे दूसरों से विश्वास मिलता है, वो मेरे पर विश्वास कर सकते हैं। अगर मैं इस तरह से आज्ञाकारी नहीं हूँ तो मैं हमेशा एक ट्रस्ट के लिए दूसरों का विश्वास पाने के आतुर रहता हूँ, मुझे वो विश्वास नहीं मिलता है। तो आप उस बच्चे पर जो है विश्वास और उस पर प्यार कर सकते हैं। क्या दोनों बच्चों को एक ही तरह का विश्वास और प्यार मिलता है अपने, अपनी फैमिली से, अपने परिवार से? नहीं, ऐसा नहीं है। हम क्या करते हैं, हम मान, हम मांगना शुरू कर देते हैं कि हमें, हमें, हमें विश्वास मिले। हम अपनी जिम्मेदारियों को उतने अच्छी तरह से नहीं निभाते तो हमें विश्वास को हम मांगते हैं, उसकी डिमांड करते हैं। जीवन के हर, हर स्तर पर देखा गया है, अपने पारिवारिक जीवन में, सामाजिक जीवन में, अपने काम पर। सबसे दुर्भाग्य की बात यह है आजकल कि इस तरीके का जो व्यवहार है जिसमें आग, पूरी तरह हम आज्ञाकारी नहीं हैं, यह ऐसा लगता है इसमें ऐसा दर्शाया जाता है कि हम अनोखे हैं। क्या हम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं? हम अगर इसको गुण को अपने साथ में लेकर नहीं चल रहे हैं, कुछ अलग से नज़र आते हैं हम। मतलब जो इस साधारणता से इस गुण का पालन कर रहे हैं तो क्या वो बहुत साधारण है? ये बहुत खतरनाक बात है इस तरह को अगर इस तरह से सोचा जाए कि जैसे हम कह रहे हैं, जैसे हम कहते हैं ये ट्रेन जो है वो बहुत अनोखी है क्योंकि ये अपने लेवल पर नहीं चल रही, अपनी पटरी पर नहीं चल रही है, ये सिस्टम को की आज्ञा मानकर नहीं चल रही है और अपने स्ट्रक्चर पर नहीं चल रही है। मुझे बहुत गर्व होगा कि मेरी ट्रेन अगर अपने रास्ते पर चल रही है, जो स्ट्रक्चर उसको बनाया गया है उस पर वो चल रही है। जो ट्रेन अपने स्तर पर, अपने स्ट्रक्चर पर, अपनी पटरियों पर नहीं चल रही है, क्या वो अनोखी है? वो अनोखी तो है बट वो अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच पाती है। तो जो आज्ञाकारिता है, आज्ञा का पालन करना इक्वल, इसके ऐसा कहा जाता है कि वो आप इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं हैं या आप बहुत ज़्यादा, इसमें कौन सी बड़ी बात है कि आप एक केव पर्सन की तरह हैं, एक गुफा में रहने वाले हो गए। तो ऐसा ऐसा कई लोग इस तरह से समझते हैं कि ये तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, इसमें क्या आकर्षण है, ये तो बहुत साधारण है कि आज्ञा पर मानकर चलना, आगे जीवन में चलना। क्योंकि हम अपने जीवन में इसको धारण नहीं करके चल रहे हैं तो हम, हमें जो इसका फल जो है बहुत अच्छा जो मिल सकता था वो नहीं मिलता है। जैसे आप इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि बहुत जल्दी तुरंत के तुरंत आपको कोई ना इसका जो फल है आज्ञाकारिता का मिल जाए, कि लोग मेरे ऊपर विश्वास करना शुरू कर दें एकदम से और आपको इसका रिवॉर्ड देना और पुरस्कार देना शुरू कर दें। मैं आपके लिए एक गिलास पानी का लेकर आया तो अब आप मेरे ऊपर, आप मेरे लिए क्या ये काम करेंगे? मैं तो आपका बहुत आज्ञाकारी रहा, मैंने वही किया जो आपने कहा। तो ऐसे नहीं होता है कि एकदम से आपको कोई जवाब मिल जाए या उसका फल मिल जाए, कोई भी यहाँ पर क्विक फिक्स नहीं है।
आपको फूल नहीं मिलते हैं एक ही दिन में। अगर आप बीज बोया है, इसके लिए आपको उस बीज की पालना करनी पड़ती है, तो आपको आज्ञाकारी बनना पड़ता है। तो वो जो फल है, आम, उसका फल जो हमें मिलता है, दुआएँ, शुभ भावना, शुभकामना, वो हमें मिलती है वो लगातार आज्ञाकारी बनने से। एक, एक का एक का स्वभाव ही बन जाता है। ऐसा नहीं कि कभी-कभी हम उस आज्ञा को पालन कर रहे हैं, नहीं, वो हमारा लगातार का सदा का हमारा, आ, हमारा व्यवहार ही ऐसा बन जाए। एक और वजह है, तो ये जो आज्ञाकारिता है एक बहुत ही वेलकमिंग यानी कि बहुत एक आकर्षित गुण के रूप में क्यों नहीं दिखाई देती है? क्योंकि क्या होता है कि जब हम देखते हैं इसका फल जो है आज्ञाकारी बनने का, आ, कभी गलत भी हो सकता है, चीटिंग भी हो सकता है, और हम शुरू से ही ना आज्ञाकारी, ऐसा नहीं है कि हम शुरू से ही आज्ञाकारी नहीं रहे होते, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हमें ऐसी आज्ञा का पालन करने को कहा जाता है जो कि सही नहीं हो सकती, यानी कि उसमें कुछ अपनी अपनी तरह की मत मिली हुई हो सकती है। अब हमारे जीवन में बहुत ऐसी तरह की कहानियाँ और स्टोरी होती हैं। हम या खून का भी हमारा रिश्ता है भाई बहनों के साथ या माँ बाप के साथ भी, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं हमें वो इस तरह की भावना देती हैं कि हम सोचना शुरू कर देते हैं। दूसरे दो बार हम सोचते हैं कि हम इस बात को माने या नहीं, क्या मैं आँखें बंद करके इस आज्ञा का पालन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। इसी तरह से रिश्ता जब हमारा टीचर के साथ है या हमारा गवर्नमेंट में है या हमारे काम पर किसी बड़े लोगों के साथ हमारा संबंध है, तो क्या हम तो हम इस गुण को जो है इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं, इतना ज़्यादा बल नहीं देते, इतना ज़्यादा सोचते नहीं हैं, और इसको गुण को खाली हम जैसे कि जैसे कि एक म्यूज़ियम में रखने वाला गुण हो गया, यानी कि हम इसका पालन नहीं करते, अपने जीवन में उतारते नहीं हैं, सिर्फ इसके बारे में बात करते हैं। या जैसे कि कोई हम सेमिनार हुआ तो उसमें बात की हमने, यूट्यूब का कोई हम हम भाषण दे रहे हैं तो हमने उसके बारे में वहाँ पर बात की, लेकिन अपने जीवन में उसको नहीं उतारते। हाँ, क्योंकि इसका वजह है कि हम अपना वास्तविक स्वरूप को भूल चुके हैं कि मैं कौन हूँ। मैं एक पवित्र पवित्र हूँ और एक शांत हूँ। हम अपने शरीर के भान में आकर के ये सब सोचते हैं। जो भी हम एडवाइस देते हैं या हम सलाह देते हैं, हम अपने शरीर के भान में रह कर के करते हैं। कोई सलाह देते हैं, कोई आज्ञा देते हैं, तो क्या होता है कि वो अलग-अलग स्तर पर जो है उसके लाभ होते हैं, लेकिन किसी तरह के वो टेस्ट से नहीं निकले होते। तो कोई भी जो आज्ञा है उसका, क्या वो आज्ञा सभी के लिए लाभ लाभकारी है या उस सभी को उससे लाभ मिलता है? बड़ी अथॉरिटी से, बड़ों से, टीचर से, मम्मी पापा से या जो भी हमें आज्ञा मिल रही है, क्या वो सभी के लिए लाभकारी है, सभी को बेनिफिट देने वाली है? तो इंसान की जो क्षमता है उससे आ, में ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो अपने हम शरीर के भान में रहकर जो हम आज्ञा देते हैं या हम कोई सलाह देते हैं तो हम अपने वो ऐसा रास्ता दिखाता है, क्या वो सभी के लिए लाभकारी हो सकता है? मुझे याद आता है, मैंने राजयोगा प्रैक्टिस करने से पहले मैं माउंट आबू जाती होती थी, उतनी ज़्यादा मैं राजयोग का प्रैक्टिस नहीं कर रही थी, थोड़ा-थोड़ा करती थी। मैं स्टूडेंट की तरह अपने टीचर के साथ दिल्ली से माउंट आबू जा रही थी। उनको दादी जी कहते हैं, वो हमारे साथ में थी और उनकी आयु कुछ सत्तर वर्ष की थी। दादी का मतलब होता है सीनियर बहन और इसका मतलब दादी माँ और नानी माँ भी कह सकते हैं। जब हम बैठे थे एक ट्रेन के कंपार्टमेंट में और हम मेडिटेशन कर रहे थे ट्रेन में, तो तो उस ट्रेन को 21 घंटे लगते थे दिल्ली से माउंट आबू पहुँचने के लिए। तो किस तरह से टाइम हमारा पास होगा? तो हम साथ-साथ में रास्ते में साइलेंस का अभ्यास करते हुए और मेडिटेशन करते हुए जा रहे थे, जो हमें बहुत मदद करता था और करता है। तो जब हम मेडिटेशन कर रहे थे शाम को हमारे खाना खाने से पहले, तो एकदम से क्या हुआ कि हमारे साथ में जो बैठे हुए थे एक व्यक्ति, एक सज्जन, वो हम सब शांति से बैठे हुए थे, बहुत सी सुंदर गाना, एक गीत चल रहा था और ये जो दूसरा व्यक्ति था उसने स्मोक करना यानी धूम्रपान करना शुरू कर दिया। तो जो ट्रेन का पूरा कंपार्टमेंट था वो धुएँ से और उसकी स्मेल से, उसके धूम्र की जो बदबू होती है उससे पूरा पूरा भर गया। तो ये सब देखकर जो हमारी दादी जी थी, जो हमारी बड़ी बहन थी, उन्होंने उससे कहा, उस व्यक्ति से कहा कि प्लीज़ कृपया आप यहाँ धूम्रपान ना करें। तो उस व्यक्ति ने इधर उधर देखा और कहा कि ऐसा कहाँ पर लिखा है कि धूम्रपान निषेध है, मैं धूम्रपान नहीं कर सकता। तो बहन ने कहा कि आप अंदर स्मोक ना करें। उस व्यक्ति ने फिर कहा कि कहाँ पर लिखा है? तो वो कहता है, उसका मतलब ये हुआ कि वो आज्ञा का पालन तो करेगा अगर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, यानी कोर्ट ने या जज ने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, सरकार ने कुछ लिखा है, तो मैं उन लाइनों का पालन करूँगा अगर ऐसा लिखा है। लेकिन अगर यहाँ पर कोई जीवित व्यक्ति मुझे कोई आज्ञा दे रहा है, मुझे कुछ करने को कह रहा है, तो उसकी पालना नहीं करूँगा मैं। तो इंसान जो है हम, इसका मतलब क्या वो आज्ञा का पालन नहीं करें एक जो जीवित व्यक्ति उनको कह रहा है। तो ये सब हुआ, ऐसा हो रहा है। अपने आप के बारे में जानकारी ना होना ही इसका कारण है। अपने स्वाभाविक रूप को ना जानना, अपने आप को ना जानना, अज्ञानता जो हमारी अपने अपने सुप्रीम परमपिता परमात्मा, ऊंचे से ऊंचा जो पिता है हमारा, उसको ना जानना, उसके साथ रिश्ते को ना समझना जो है कि वो भी एक आत्मा है। और अगर वो ऐसा जानते होते तो वो ये समझते कि मैं भी आत्मा हूँ और ये जो आत्मा मुझे कह रही हैं कि हम सब आत्माएं हैं जो मुझे ये कह रही हैं और हम सब बच्चे हैं उस परम पिता परमात्मा के, तो क्या वो व्यक्ति उस आज्ञा का पालन नहीं करता? तो वो क्या इधर उधर देखता? अगर उसके मन में ये शारीरिक भान की जगह पर आत्मिक भान होता, क्योंकि हम भूल गए हैं कि हम कौन हैं, हम अपने पिता को भूल गए हैं, इसीलिए ऐसे काम होते हैं जिसमें कि हम आज्ञा का पालन नहीं करते हैं। तो बहुत मुश्किल हो गया है हम सबके लिए। तो ऐसा समाज का निर्माण करना बहुत मुश्किल है जिसमें जिसमें कि बेहद का घर, जहाँ पर कि कोई हद नहीं है, जहाँ पर कि हम इन इन गुणों का अभ्यास नहीं कर रहे, हम जाते हैं और ये हमारे से गुण प्रकट ही होते हैं अपने आप ही। पूरी जो हमारा देश है वो हमारा परिवार बन जाता है, पूरी दुनिया हमारा हमारा परिवार है, क्योंकि सारे जो मनुष्य हैं वो सभी आत्मा हैं, है ना? तो वो सभी रूहानी शक्तियाँ हैं। जब हमें ये पता चल जाता है, हमें ये समझ में आ जाता है, तो हम जो हैं एक आत्मा, एक एनर्जी है जो हम अपने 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 रोल को अदा कर रहे हैं इस शरीर में रहते हुए। जब हमें ये पता लग जाता है काम में, घर में या देश में हम जहाँ पर रहते हैं, तो वहाँ पर एक अच्छा, यहाँ पर एक बात और जोड़ना ज़रूरी है कि हाँ, जानना और प्रश्न करना आ, किसी किसी हद तक जो कि हमें एक मटेरियल प्रोग्रेस तक लेके जाती है। मैं अगर मेरी टीचर ने क्लास में ऐसा कहा तो मैं इसका ऐसे पालन नहीं करता हूँ, मैं फिर भी क्वेश्चन पूछता हूँ। अगर मुझे समझ में नहीं आया तो प्रश्न करना या पूछना एक अलग बात है कि हाँ मुझे नहीं समझ में आया तो मैं अपने टीचर से पूछता हूँ। तो ये एक तरह की मटेरियल प्रोग्रेस हो गई जो कि ज़रूरी है बाह्य तौर पर। जैसे हम उदाहरण लेते हैं, लेकिन जब न्यूटन ने देखा कि एक सेब जो है पेड़ से नीचे गिरता है तो उनके मन में प्रश्न आया कि नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर की तरफ क्यों नहीं गया। एप्पल को तो, सेब को तो कोई आज्ञा नहीं दी गई थी जिसका वो पालन कर रहा था। शायद सेब को कुछ से खुद से ही पता था, बिना किसी आज्ञा के वो नीचे की तरफ गिरा। बार बार ये नीचे ही क्यों गिरता है, इसके पीछे क्या कारण है, ऊपर क्यों नहीं जाता? इस तरह के जो प्रश्न, इस तरह की जो जानने की जो उनके अंदर इच्छा आई, उसी तरह से इसी की वजह से उन्होंने गुरुत्वाकर्षण का, लॉ ऑफ ग्रेविटी का आविष्कार किया, उन्हें उन्हें सबको बताया। तो जब हमें स्पिरिचुअल यानी रूहानी रूहानी आध्यात्मिक तरीके से हम जो समझते हैं तो ये एक ना दिखाई देने वाली चीज़ है जो हमें दिखाई नहीं देती है, जिस पर हम पहुंच नहीं सकते इन अपने कर्मेंद्रियों, जो हमारी पांच कर्मेंद्रियां हैं उनके द्वारा। ये चीज़ें जो हैं ये सिर्फ महसूस की जा सकती हैं, इनको इनका अनुभव किया जा सकता है समर्पण के द्वारा।
समर्पण का मतलब छोड़ना नहीं है कि मैं अपना, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल ही ना करूँ। अगर वो सच में समर्पण है, इसका मतलब उसको छोड़ना नहीं है, इसका मतलब है आगे बढ़ना। मैं यहाँ कहूँगी कि बहुत ज़्यादा लाभ है, बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा हमारा ही फ़ायदा है परमात्मा की आज्ञा को मानने में, उसकी, उनकी श्रीमत को चलने में। श्री माने ऊँचा, बहुत ऊँचे से ऊँचा जिसे हम श्रेष्ठ कहते हैं, मत यानी कि जिसे हम डायरेक्शन कहते हैं, मत कहते हैं, जो कि परम पिता के डायरेक्शन है, जो हमें वो इस समय सिर्फ आकर, जबकि दिन और रात मिल रहे हैं, रात्रि खत्म हो रही है और दिन का शुरुआत हो रही है इस कल्प के अंदर, तब इस संगम पर आकर वो हमें ये आज्ञा दे रहे हैं। तो ये जो आज्ञाकारिता का है, गुण है, वो एक जिम्मेदारी का ट्रांसफर है जो हमें परमपिता दे रहे हैं। वो कहते हैं तुम पहले भी पवित्र थे और अब तुम्हें फिर से पवित्र बनना है, ऐसा वो हमें कहते हैं। और ये कहते हैं उन सब चीज़ों को छोड़ना है जो भी तुम्हारे अंदर अंदर अपवित्रता के संस्कार या भाव हैं, उनको छोड़ना है। तो ये सबसे ऊँचे परमपिता के हमें डायरेक्शन है, जो आज्ञा वो हमें दे रहे हैं। चाहे हम ईस्ट में हैं, वेस्ट में हैं, नॉर्थ या साउथ में हैं, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण में हैं। नॉर्थ में जो है खाली खाली वहाँ पर फिशेस होती हैं और यहाँ पर सिर्फ सब्जियाँ पेड़ पौधे होते हैं। तो इसको समझना कि सबसे ऊँचे से ऊँचा जो आज्ञा जो हमें दी जा रही है वो हमें सारी परेशानियों से छुड़ाने के लिए दी जा रही है, जो कि परम पिता हमें देते हैं। उसको पालन करने के लिए हमें हम उन उस आज्ञा के ऊपर प्रश्न नहीं कर रहे, हम उस उस परम पिता पर भी प्रश्न कर रहे हैं। वो हम उनसे सौ क्वेश्चन पूछें, वो मना नहीं करेंगे कि किस तरह से अपनी हेल्थ और मसल बनेगी अगर मैं वेजिटेरियन खाना खाता हूँ। तो उनके पास, परमपिता के पास बहुत ही ज़्यादा सब्र है, लेकिन उनको हमें डाउट नहीं करना है, उन पर संशय नहीं करना है। उन्होंने कहा कि कुछ भी खाओ लेकिन दूसरों को मत खाओ, वो हमें परेशानियों से बचाते हैं।
तो एक बार जब मैं ये स्वीकार कर लेता हूँ तो ज़िम्मेदारी जो है वो उनकी है। इसका जो आज्ञाकारिता के गुण को मानना, तो उसमें जो है वो बहुत ज़्यादा मैं स्वच्छंदता का अनुभव करता हूँ। ये ऐसा नहीं कि जो मुझे टेबल पर मिल गया, जो मुझे सर्व कर दिया गया, मुझे दे दिया गया, मैंने खा लिया, तो उसके फलस्वरूप हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर भी हो जाता है। तो मैं एक स्वच्छंद नहीं हूँ, एक बंधी हुई, एक बंधन में हूँ। लेकिन अब मैं परमपिता के डायरेक्शन को मानती हूँ, पवित्रता को फॉलो करती हूँ, पवित्रता पर चलती हूँ। पवित्र खाओ, पवित्र देखो, पवित्र सुनो और पवित्र ही बोलो। तो तो मेरे ऊपर कोई जिम्मेवारियों का बंधन नहीं है। बर्डन जो है, जो बोझ है, वो उनके ऊपर है, परम पिता के ऊपर। मैं एक इंस्ट्रूमेंट की तरह, एक निमित्त की तरह अपना काम कर रही हूँ। आज्ञा का पालन करना कि इसका मतलब ये नहीं कि हमें उसका पालन करना ही है या मेरे अंदर अपनी बुद्धि नहीं है या अपना दिमाग नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब इन डायरेक्शन को, इन बातों को मानना, जो भी हमें डायरेक्शंस दिए जा रहे हैं, जो भी हमें शिक्षाएँ दी जा रही हैं, आगे बढ़ने के लिए हैं। नहीं तो कुछ भी आगे नहीं बढ़ेगा। जैसे कि एक एक कहावत में कहा गया है हिंदी में, फिर से कहा गया, कह रही हूँ मैं, ये बात कही गई है जो हिंदी में कि मैं आज्ञा नहीं मानना चाहती, मैं अपनी माँ का कहना नहीं मानना चाहती कि जब मैं घर पे हूँ, जब मैं काम पे हूँ तो अपने ऑफिसर की बात नहीं मानना चाहती। तो फिर तो फिर ये जो सोसाइटी का जो एक स्तर है, जो इसके श्रेणियां हैं, वो कैसे चलेंगी, मतलब ये स्ट्रक्चर आगे कैसे बढ़ेगा और मैं भी स्टेबल कैसे रहूँगी। तो हिंदी में जैसे कहा गया है कहावत, मैं भी रानी तू भी रानी, तो तो कौन भरेगा घर का पानी। इसका मतलब कि मैं भी क्वीन हूँ, मैं भी रानी हूँ, तुम भी रानी हो, तो फिर घर में पानी कौन भरेगा। अगर हम सभी ऊँचे पद पर बैठे हुए हैं तो घर के काम यानी कि छोटे काम को कौन करेगा। इसी तरह से जो अगर बच्चा भी राजा है और माता-पिता भी राजा हैं तो किस तरह से कौन घर का काम करेगा, कौन पानी घर में भरेगा, कौन बड़ा है और किसके पास जो है वो अथॉरिटी है या कौन ऊँचा है पद में।
हम मैसेज क्या दे रहे हैं कि हमें कोई अपने अपने से ऊपर कोई पसंद नहीं है, क्या हम उसका आ, क्या हम उसका विरोध करते हैं? ज़्यादा देर तक इसका विरोध करने से शताब्दियों से ये जो निकल रही है बात, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें तो हमें जो ये एक स्ट्रक्चर बना हुआ है एक तरह से जो आ, जिसमें कि कोई छोटे पद पर है, कोई ऊपर पद पर है, तो कोई काम करता है नीचे वाला ऊपर वाले की बात मान के, तो हम उसको कैसे बदल सकते हैं। जैसे हमारे शरीर का भी स्ट्रक्चर है, हर जगह अपनी हर चीज़ हर अंग अपनी अपनी जगह पर है। तो एक बहुत बड़ी अथॉरिटी है जो कि एक शरीर को भी आज्ञा देती है, जो शरीर पूरी तरह से मानकर चलता है। तो अगर हम आज्ञाकारिता को अपने अपने जीवन से निकाल दें कि तो फिर हमारे जीवन का क्या महत्व रह जाता है? तो उसमें कोई भी जो है वो आ, क्या उसका उसका मूल्य होगा रह जाता है अगर हम आज्ञाकारिता को निकाल दें। हमारे जीवन का जो स्ट्रक्चर है, जो एक स्तर बने हुए हैं, वो उसका कोई मतलब नहीं। जब हम आज्ञाकारिता को अच्छी तरह से समझते हैं, उसके महत्व को समझते हैं, तो हम देखते हैं कि इसके अंदर जो है एक सामाजिक और एक नैतिक गुण जो हमें आते हैं और जो हमें हमें डिविडेंड यानी कि हमें बोनस के तौर पर जो हमें दूसरों से मिलता है, शुभ भावना, शुभ कामना और दुआएँ और दूसरों का जो विश्वास हम हासिल कर पाते हैं हर एक का, इस गुण को मानते हुए या जिसके भी हम संपर्क में आते हैं। तो और क्या और क्या कहने को रह जाता है? सिर्फ दिल यही कहता है कि अपना लक्ष्य रखो, इसको उस उस स्तर तक इसको अपने में धारण करो कि आप एक प्रेरणा का स्रोत बन जाएँ और आपके जीवन से दिखाई दे कि क्या तुम्हें फल मिला है आज्ञाकारिता का, ताकि दूसरे भी समझ पाएँ कि जब आप वो भी ऐसा करें तो आपको क्या-क्या प्राप्तियाँ हो सकती हैं। तो ओके, तो मैं देख रही हूँ कि टाइम थोड़ा आगे निकल गया है, पाँच मिनट ज़्यादा हो गए हैं।
Thank you दीदी, आ, कोई बात नहीं, शुक्रिया आपका बहुत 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 ही गहराई से आपने शेयर किया। हमने कभी हमने कभी ओबीडियंस के बारे में, आज्ञाकारिता के बारे में इतना नहीं सोचा था, ऐसे नहीं सोचा था। तो अब कुछ प्रश्न हैं।
बहन पूछ रही हैं कि मैं परम पिता का, परमात्मा का आज्ञा मानना चाहती हूँ सुबह चार बजे उठकर, क्योंकि क्योंकि मेरी जो नींद का जो है मेरी क्वालिटी अच्छी होने ना पूरी होने के कारण और मेरे सपने आने के कारण मैं कैसे जो है वो सुबह जल्दी उठ सकती हूँ, किस तरह से मैं अच्छी नींद ले सकती हूँ
Wake up early and I am unable low quality sleep, though I sleep. So I can get up
Yes, I expected such kind of question because conversation was quite general.
ताकि मैं सुबह जल्दी उठ पाऊँ। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि ऐसे प्रश्न जरूर आएँगे, क्योंकि हमारा जो शब्द, हमारा जो बातचीत चल रही थी बहुत साधारण चल रही थी।
And the question of obeying particular instructions, particular divine,
जब हम कोई एक बात मानते हैं परमपिता परमात्मा की, उसमें
then there goes the manual, instruction manual.
तो उसमें एक जो है instructions आते हैं, उसमें बहुत सारी बातें आती हैं।
So Murli will say as instruction manual for invitation of how we becoming all virtues perfect
जैसे कि हम कहते हैं वो इंस्ट्रक्शन manual की तरह मुरली हमें आती है, किस तरह से हम सारे गुणों को अपने अंदर समाहित कर सकते हैं।
words of God. It has explained us that Amrit Vela, morning time, early morning time,
परम पिता के महावाक्य, उसमें हमें बताया गया है कि अमृत वेला कहते हैं सुबह सुबह जो बहुत ही अर्ली समय होता है,
is the result of what you do throughout the day.
वो परिणाम है पूरे दिन का, हमने पिछले दिन में क्या किया है।
So therefore, what I have to monitor or see is are my actions, decisions, interactions throughout the day, how I spend my time.
तो इसका मतलब मुझे ये देखना होगा कि मेरे जो कर्म हैं, जो मैंने काम किए, जो संबंध संपर्क में मैं आई, किस तरह से मैंने अपना पूरा समय दिन व्यतीत किया।
If my time is being utilized
अगर मेरा समय जो है,
in the way that I myself is happy as and others also are contented around me,
जो मेरा समय मैंने अप, मैंने अपने आप को खुश रखा और दूसरों को भी कंटेंट, दूसरों को भी अ, संतुष्ट किया और खुश रखा, तो कोई भी बाधा इसका मतलब नहीं आएगी।
then there's no or my maybe many of us live alone also.
काफी हम में से अलग अकेले भी रहते हों और ऐसा भी भाग्यशाली है क्योंकि अगर हम राजयोगा की practice कर रहे हैं तो फिर हमारे हमें कोई disturbance नहीं होती दूसरों से, क्योंकि हम अकेले रह रहे हैं।
If we are lucky that we are practicing Raj Yoga, so then we don't have much disturbance from other people, we are alone. But then by on our own, it will not help.
तो हम इस तरह भाग्यशाली हैं, अकेले रह रहे हैं।
I one should be doing everything with that one, and this happiness of his company will keep me light, will keep me free from worrying.
लेकिन ये हमें इतना ज्यादा मदद नहीं करता। मैं सब कुछ कर रही हूँ और जो कंपनी है परमात्मा की वो मुझे हर परेशानी से अलग रखती है।
So any kind of expectation and desire also does not allow us detached
जब हमारे अंदर कोई भी इच्छाएँ आ जाती हैं या expectations आ जाती हैं तो हम अपने आप को इस शरीर से अलग नहीं कर पाते।
from this body. Sleep means for 4 hours, for 5 hours.
सोने का मतलब अपने आप को इस शरीर से अलग करना चार या पांच घंटे के लिए।
So maybe you could lie Comfortably, but inside your mind, thoughts are coming, which you say as dreams.
तो आप आराम से लेट तो गए, लेकिन आपके मन में बहुत सारे विचार चल रहे हैं, उनको आप सपनों का नाम भी दे सकते हैं।
Because there are, there, there are some unfulfilled, there, there can be some unfulfilled desires, expectations
इसका मतलब कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो इच्छाएँ हैं या एक्सपेक्टेशंस हैं दूसरों के प्रति, वो पूरी नहीं हुई हैं, तो वो हमारे सपनों के तौर पर हमें आती हैं।
from this one, from this one. And there I have to check. I don't need to
फिर हमें चेक करना पड़ेगा कि
worry long, because worrying will not allow me to form
हमें चिंता नहीं करने की जरूरत है
properly. This is a process.
जो हमें, तो ये एक क्रिया है, एक वर्क है जो कि हम उसमें पहुँचता है।
We aim to this. In order to correct my early morning time meditation, I have to
तो सबसे पहले हमें अपने अगर समय को ठीक करना है, अगर मुझे सुबह उठकर मेडिटेशन करना है, तो मुझे ये देखना होगा कि मेरा पूरा दिन कैसे निकला, मेरे खाने की क्या हैबिट्स हैं, मैंने खाना कैसे खाया, क्या मैं टाइम जो है बहुत ज्यादा मोबाइल पर निकाल रही हूँ, लोगों के साथ बहुत ज्यादा बातें कर रही हूँ ना जरूरत होते हुए भी, उस लेवल पर भी मुझे जाकर देखना है।
and see whether my food habits are being corrected, whether my, you know, I might spend too many time on the screen, mobile, interaction with the people, unnecessarily talking stories. So that level of So when I correct all these aspects of our
जब मैं ये सारी बातें देखती हूँ अपने जीवन में, तभी
and then you start getting up naturally because you are able to stop everything in the evening.
तब अपने आप ही मेरा सुबह उठना स्वाभाविक हो जाएगा, क्योंकि मैं बाकी सारी बातों को फुल स्टॉप लगाकर रात को जो भी मैंने काम किया, जो भी मैं कर्म में आई, वो सब खत्म करके पूरा उन पर फुल स्टॉप लगा के और मैं परमपिता परमात्मा से सुबह मिलने के लिए तैयार हूँ।
You had transactions, you had interactions, done, full stop, and you're ready to meet early morning with God Father. So have the aim, have the aim that it's good that you feel it should be changed and aim.
तो लक्ष्य होना चाहिए कि ये बहुत अच्छी बात है कि आप ऐसा महसूस कर रहे हैं कि ऐसा बदलना चाहिए, तो लक्ष्य रखें।
Thank you, Didi.
थैंक यू दीदी, आपका शुक्रिया।
Interesting question is officer is asking uh, for, for IAS is Indian Administrative Services.
दूसरा प्रश्न है, रोचक प्रश्न है, आईएएस ऑफिसर हैं ये, वो पूछ रहे हैं, तो इसका मतलब है आईएएस मतलब इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज।
Officer is asking that I'm working under a and he
मैं एक मिनिस्टर के नीचे काम कर रहा हूँ, जो मुझे कह रहे हैं, जो वो काम करने के लिए कह रहे हैं, वो
which is unlawful and and against Should I be obedient because he's my senior and follow the
मेरे सीनियर हैं, वो मुझे काम करने के लिए कह रहे हैं जो गलत है और जो मेरी कॉन्शियस अलाउ नहीं कर रही उस काम करने के लिए।
You know, many experiments have been done in the world.
अगर आपके जो एक्सपेरिमेंट्स हैं वो दुनिया में खत्म हो गए हैं तो आप ये चेक करें, जब धारणा की बात आती है अपने अंदर उतारने की, तो ये पहली बार नहीं है जो हम इस बारे में बात कर रहे हैं, शताब्दियाँ निकल गई हैं, ये प्रश्न आए हैं, तो एक्सपेरिमेंट भी हुए हैं कि किस तरह से
Check for contribution of inculcation of virtues. It's not for the first time we are talking, centuries have passed and questions were raised and experiments were done to check that how much and how long a human being can
कितनी देर तक और कब तक जो इंसान है अपनी जो आंतरिक आवाज है उसको, अपनी कॉन्शियस की आवाज है, अंदर की आवाज, उसको मारते जा रहे हैं और जस्ट वो करते जा रहे हैं जो उनको कहा गया है।
the inner voice, the voice of conscious kill, and continue to just do and obey authority? So first, there are two different things.
तो सबसे पहले यहाँ पर दो अलग-अलग चीजें हैं।
One is whether I can do something wrong. Absolutely not.
एक मतलब मैं कुछ गलत कर सकता हूँ, नहीं, तो आपको पता है कि आप कुछ गलत नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपके जॉब में कोई बड़ा आपसे इस तरह के डायरेक्शन दे रहा है, आपको इस तरह की काम करने को कह रहा है जो गलत है,
You are clear in that. But when that authority in my job is giving me such kind of direction, what we have learned in Brahma Kumaris, and not from anyone, but we Brahma Kumaris as students, listening godly questions, have understood
हमने ब्रह्मा कुमारीज ने जो सीखा है, हमने परम पिता परमात्मा के महावाक्य सुनकर ये सीखा है कि
that any physical authority is playing a role.
कोई भी physical Authority है जो हमारे से बड़े हैं, वो भी एक जो है अपने आत्मा की तरह अपना कार्य कर रहे हैं।
That one is also an authority. And when I practice consciousness and I develop this habit of all the time connecting with Supreme Father, Shiv Baba, Benefactor Father, by coming in contact with authority also,
मैं आत्मा अपना पार्ट अदा कर रही हूँ और मेरे अंदर अगर ये आदत है अपने आप को परमपिता परमात्मा शिव बाबा जो सबके कल्याणकारी हैं उनसे संबंध और संपर्क बनाकर अगर मैं चल रही हूँ और,
and have conversations based on good wishes, respectful prayers,
और मेरी बात भी होती है शुभ भावना और शुभ कामना के ऊपर भी,
and offer my view,
और अगर मैं अपना व्यू देखूं
my view not as my view as an intelligent IAS officer, but just as a being who is like your brother and sister, young brother and sister.
as a IAS officer नहीं कि एक भाई या एक बहन की तरह मैं अपने आप को देखूं, तो, तो ये जो नम्रता का भाव है,
So this humbleness which you can offer
इस नम्र भाव से
the one who is authority another option or the better way of doing the thing, that would be considered as your job done.
जो बड़े हैं आप उनको ये ऐसा बता सकते हैं। और सबसे ज्यादा अच्छा तरीका क्या है जो कि कहा जाएगा कि अपना आपने कार्य कर दिया।
Once you do it
एक बार आपने कर दिया,
with your great full
अपने आप को एक पूरी तरह से आपने जो आपके दिल की इच्छा थी, अपनी थॉट्स को परमपिता को समर्पित करके आपने वो कार्य कर दिया, तो वो जरूर, अ, परिणाम लेकर आएगा ही।
desire in your heart and surrendering this thought to Supreme Father, then definitely it will bring result. It will bring result. Maybe not so quickly, but in your case,
लेकिन आपके केस में क्या है,
revolting authority is the ultimate
अगर आप अथॉरिटी की बात नहीं मानते हैं
solution, because by revolting, by being disobedient to authorities, at every step, at every step, at every step, the world has reached to the level of anarchy.
तो अपने बड़ों की कहना ना मानते हुए आपके केस में अगर हर कदम पर आप उनका काम नहीं मान रहे हैं आप उनकी कहना, तो ये अथॉरिटी जो आपसे बड़े हैं वो आपसे क्यों गलत काम कराना चाहते हैं?
So why an authority is giving wrong direction order is because of body consciousness, because of not recognizing his inner truth.
क्यों? क्योंकि वो शरीर अपने आप को समझते हैं, क्योंकि वो अपने आप को अपने वास्तविक स्वरूप को नहीं जानते हैं।
So if I obey this authority, I want to disobey them.
अगर मैं किसी इस अथॉरिटी का लत से मैं नहीं मानता हूँ या मैं इनकी आज्ञा को नहीं मानता हूँ, तो वो पर जो वो व्यक्ति है वो ये नहीं देखेगा कि वो कि आप परमात्मा को डिसोबे कर रहे हैं, वो ये देखेगा क्योंकि वो शारीरिक भान में है, वो ये देखेंगे कि तुम मुझे अ, अब मेरी आज्ञा को नहीं मान रहे हो।
It's my But that person does not see it as disobeying the order. He sees it as disobeying me because he's in body consciousness. So how this vicious cycle will stop?
तो किस तरह से इस सर्कल को, ये जो साइकिल चल रहा है विकारों का, हम इसे कम कर सकते हैं।
You will do it a job. Will not solve the problem. He will find 10 more items to get his job done through him, through them.
तो आप
So it is very good that you are there
बहुत अच्छी बात है कि आप वहाँ पर हैं, क्योंकि आप समझते हैं कि इस तरह से ये नहीं होना चाहिए चाहिए।
because you understand it should not be done. And any other person who does not understand this or who accepts this because he is given some something beneficial, uh, for doing this wrong
जो एक दूसरा व्यक्ति है जो उस बात को नहीं समझता और उसको अगर कुछ फायदे की चीज मिली है गलत कार्य करने के लिए और वो कर रहा है,
is So that is why see yourself an angel there.
अपने आप को आप एक फरिश्ता की तरह देखें,
Change this through your constant, uh, caring Supreme Lord at workplace.
अ- इस बात को बदलें परमपिता परमात्मा की शक्तियों के साथ।
Do it as an experiment for 3 months, maybe 6 months, depending on how huge is his, uh, his part in his directions,
एक एक्सपेरिमेंट की तरह करें, तीन महीने का या छह महीने का, डिपेंड करता है कितना कितना जो कौन सा उसमें गलत आपको जो डायरेक्शन दिया जा रहा है उसमें क्या गलत है, और लेकर आए
and bring out the result and show to the world yes,
और परिणाम दिखाएँ कि क्या उसका परिणाम होता है।
virtues bring reward, virtues inculcate bring reward, and this is here.
यानी कि आप अपने अंदर वो गुण को समाहित करके और उस गुण को समाहित करके अपना कार्य करें, तो आपके पास ये अवसर है।
So you have opportunity right
Thank you, Santosh Didi. A beautiful virtues
Thank you Santosh sister, बहुत सुंदर आंसर है आपका।
is the own reward if we keep using them.
जो गुणों
And I'll just in, in the interest the last question.
गुणों का जो है हमें फल मिलता है अगर हम उसको करते हैं। हम टाइम को देखते हुए, समय को देखते हुए एक प्रश्न पूछेंगे कि आज की दुनिया में बच एक पेरेंट पूछ रहे हैं कि जो स्क्रीन से एडिक्शन हो गया है, जैसे कि बच्चों को, बड़ों को बहुत ज्यादा एडिक्शन हो गई है फोन की, तो हम किस तरह से उन पर डील कर सकते हैं और क्या अ, सबसे सरल तरीका हो सकता है कि बच्चों से अपना कहना मनवाने का या बच्चों से अपनी आज्ञा पालन कराने का सरल तरीका क्या हो सकता है?
Parents asking that nowadays in this digital world, you out that addictions to high and all How do we deal with them, and what is the easy way to obey my orders?
Children,
बच्चे
do not know disobeying. They just flow
बच्चों को आज्ञा का पालन करना नहीं पता होता, लेकिन वो एक फ्लो की तरह चलते हैं, जैसे
with the flow of the river of the world.
जैसे कि एक पानी जो है बह रहा है, है ना, जैसे जैसे हमारी एनर्जी है, पूरे जो हमने वायुमंडल बनाया हुआ है घर में, बाहर, उस तरह से वो भी बहते चले जा रहे हैं घरों में, स्कूल में, जैसे वो उसी फ्लो में चलते चले जाते हैं।
The energy which we have around us, the atmosphere which we have everywhere in schools, in society, in homes, they just simply go with that flow.
तो
So they too feel inside that maybe they are not happy, but they can't help because atmosphere is like that.
तो वो भी महसूस करते हैं कि अंदर से वो खुश नहीं है,
So we have to
क्योंकि एटमॉस्फेयर वायुमंडल ही इस तरह का है।
see ourselves.
तो हमें अपने आप को पहले देखना है,
We have to create in our homes the atmosphere
हमें अपने घर में वैसा वायुमंडल बनाना है, शांति का वायुमंडल बनाना है, जिसका मतलब हमारा मन जो है,
peace, which means our minds are connected with our original self.
हमारा मन जो है वो हमारा अपने निज स्वरूप से जुड़ा हुआ हो, हमारे वास्तविक स्वरूप से जुड़ा हुआ हो।
When we are connected with our original self, to see no material worries in the world, no material attainments in the world can make you a good human being.
जब हम कनेक्टेड रहते हैं, जुड़े रहते हैं, तो हमें जो बाहर की जो चीजें हैं, मटेरियल है, वो आपको डिस्टर्ब नहीं करता।
Good human beings are created only when there is love, there is respect, there is happiness in relationships.
अच्छे अच्छे ह्यूमन बीइंग तभी बन सकते हैं जब हमारे पास प्यार है, शांति है, तभी हम अच्छे बन सकते हैं।
So we ourselves as parents, as seniors and grandparents, we ourselves wanted how our children should become, uh, this and this and that.
तो हम एक माता पिता की तरह या सीनियर की तरह या ग्रैंड पेरेंट्स की तरह भी, तो हम हमेशा से ये चाहते थे कि हमारे बच्चे ऐसे ऊँचे बने, ऐसे ऊँचे पड़े या ऐसे ऊँचे बने।
We ourselves purchased them gadgets. We ourselves have put them into the race of, uh, uh, attainments and material race of becoming this or that.
तो हमने खुद ही उनको ऐसी रेस में लगा दिया कि ऐसा बनो या ऐसा बनो, एक तरह की रेस उनके लिए हमने तैयार कर दी।
So then how come they won't do that? Because we ourselves wanted that. We never said them, be Raja Yogis.
हमने उनको नहीं कहा कि राजयोगी बने, हम
They were not born spoiled. They got spoiled.
वो बिगड़े हुए पैदा नहीं हुए थे, हमने ही उन्हें बिगाड़ा होता है।
And moreover, they simply do what they see.
वो वही करते हैं जो वो देखते हैं।
So no matter they are seeing wrong things outside, so they are stuck with the screen, but at least in our home, screens should be off.
अगर वो गलत चीजें होते हुए देख रहे हैं तो वो स्क्रीन के ऊपर जो है वो चले जाते हैं। तो घर में अगर सारी स्क्रीन्स बंद हैं,
They see you using screens, they too would have the same the same way, they too get the happiness.
वो देखते हैं। अगर आप स्क्रीन यूज कर रहे हैं, आप ज्यादा फोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो भी वैसा ही करते हैं।
So it's not question of children, my There.
तो ये बच्चों का प्रश्न नहीं है कि वो कहना नहीं मानते।
It's one
इस ये जो है वो लक्ष्य का मतलब है।
we are giving. We want them to get marks in arts, in biology, in chemistry, physics, and all their education is on the screens.
जो लक्ष्य हम उन बच्चों को दे रहे हैं, हम उनको कहते हैं अच्छे मार्क्स लेकर आओ आर्ट्स में, बायोलॉजी में, फिजिक्स में और दूसरे प्रश्नों में, और जो उनकी सारी पढ़ाई है वो स्क्रीन के ऊपर है।
If you really want them to be liberated, take away these things.
अगर आप उनको अब मुक्त करना चाहते हैं तो उनसे ये सब चीजें ले लें।
Let them be just be one be good human being. Do you have courage to do that?
क्या आप उनको अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं तो आपके अंदर क्या ये हिम्मत है कि आप उन चीजों को सबको ले लें?
No. You want them to get a job after studying all these things and do this and that.
आप चाहते हैं कि वो उनको जॉब मिले ये सब चीजें करने के बाद, तो इसलिए
Therefore, it is to be worked out at personal level in every home. We have to create a special atmosphere free from material race,
तो ये सब पर्सनल लेवल पर हमें अपने अपने घरों में करने की जरूरत है। अपने अपने घरों में ऐसा एटमॉस्फेयर हमें बनाएँ जो कि मटेरियल चीजों से अलग हो।
and ultimately surrender ourselves to God and accept His order to be good human beings, pure human beings at first.
और, और आखिर में अपने आप को परमात्मा पर समर्पित करें, अपने आप को समझें कि आप प्योर हैं, पवित्र हैं।
And then, of course, He will then take your job
तो उसी के बाद वो जो है परमात्मा अपनी हमारी जिम्मेदारी लेते हैं और हमें मदद करते
and help.
Thank you, Didi.
हैं। Thank You दीदी, शुक्रिया आपका।
Interesting answer. I would now request uh, Doctor Ashok Mehta uh, to do the vote of thanks.
Yeah.
मैं अशोक मेहता से कहूँगा डॉक्टर से कि वो, अ, शुक्रिया आपका करें और अभिनंदन करें।
Hello, Ji. Good evening.
Hello, good good evening doctor साहब, आपका
Shanti, Santosh
Shanti.
Good evening. Om Shanti brother, Om Shanti sister.
Beautifully spoken
आपने बहुत ही सुंदर तरीके से बताया परमपिता के साथ रिश्ता।
brother. But in the real world that we live, uh, the
तो जो इस दुनिया में जिसमें हम रहते हैं कि, कि क्वेश्चन
the IAS officer raised, because I think this issue was uh, mainly uh, following the Second World War when the large number of people were executed.
दूसरी वाली जो वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी, उसके अंदर बहुत सारे लोग जो हैं मर गए थे
Uh, and in the trial, he said that he was only following the order, that was not what
क्योंकि वो खाली ऑर्डर कर रहे थे और उन्होंने लोगों को, कितने लोगों को मार दिया क्योंकि वो खाली ऑर्डर का ही पालन कर रहे थे।
personal, personal, personal uh, way of handling the people. So I think uh, in the current world, I think obeying orders is a way of life.
तो किस तरह से लोगों को हैंडल किया गया। जो आज की दुनिया है, ओबेइंग मतलब
Even high school children follow the teachers. We all follow a certain uh, norm or way.
कि हम अपने स्कूल में अपने शिक्षकों की बात मानते हैं, अपने घर में अपने ब- बड़ों की बात मानते हैं, सारे प्रोफेशन और मेडिसिन में
Uh, in our profession in medicine, uh, order as a doctor, we write something and the nurse executes it, even if she knows that maybe that this is uh, slightly erratic, uh, she will execute the order.
जो हमें कहा जाता है वो हम मानते हैं। तो हमें कहा जाता है तो हम बड़ों का कहना मानते हैं, लेकिन अगर हम जाकर देखें
I think uh, somewhere down the line, current, uh, current way of life, probably obedience is always a question where one should really test absolutely 100% in our parlance, in parlance of our uh, spirituality, in, in our teaching, I think obedience is to the Supreme.
तो ये जीवन जीने का तरीका है। तो जो आज्ञाकारी बनना है, ये प्रश्न है कि, कि क्या हमें वाकई आज्ञाकारी होना चाहिए।
So there's no question that whatever we uh, absolutely accepting uh, and to the last word, I think uh, what you have said is so beautiful.
हम अपने गुणों के बारे में जो सिखाते हैं कि आज्ञाकारी बनना है, तो हम मन से इस बात को स्वीकार करते हैं। जो लास्ट शब्द है
We have really enjoyed.
जो आपने कहा वो बहुत ही सुंदर था, मुझे बहुत अच्छा लगा और आपके जो जवाब देने का तरीका था वो भी बहुत अच्छा था।
You have answered most of the questions in a way that we should do. Thank you very much for giving such a beautiful advice to all of us.
शुक्रिया बहन, thank you brother, thank you.
So Brother Manoj is not leaving us, no?
Thank you very
He's kept.
Doctor Manoj जो है वो आपको हमको नहीं छोड़कर जा रहे हैं।
Okay. So wishing you very good health. Uh, Ashok, because now this is the only thing which is needed everywhere during this pandemic.
आपको मैं बहुत बहुत अच्छी, यही बात है जो एक सब जगह कही गई है इस पेंडेमिक के दौरान, तो एंजॉय करें अपने जीवन।
Shanti.
ओम शांति।
With this, uh, Didi will.
तो इसके साथ
Oops, okay, yeah. So we'll just do a few announcements quickly. Anu sister.
तो थोड़े से अनाउंसमेंट हैं, अ- अनु सिस्टर जो कर रहे हैं वो बता रहे हैं।
Uh, thank you, Manoj brother. Yeah, very quickly.
Thank you Manoj भाई, बहुत जल्दी मैं बताऊँगी।
So moving on, next week we'll have our values workshop on uh, obedience.
तो अगले हफ्ते जो है वैल्यू वर्कशॉप है obedience के ऊपर,
Um, in which, as usual, we'll have the experiential reflective exercises on obedience and have insightful sharing by our very dear Dr.
इस पे एक्सपीरियंशियल एक्सरसाइज होंगी और उसके बाद इंसाइटफुल टॉक होगी।
Kala sister from Peace Village in New York, happening on 29th January, Saturday, at the usual time, 7:45 uh, p.m.
डॉक्टर कला के साथ हम बात करेंगे, पीस विलेज से हैं वो, न्यूयॉर्क में, 29 जनवरी शनिवार को 7:45 India और सवा छह बजे जो है इन कनाडा के टाइम से, वेस्ट कोस्ट के टाइम से 9:15 यानी कनाडा और यूएस के हिसाब से होगा।
India time, 6:15 West Coast, US, Canada. That's uh, makes it 9:15 East Coast, US and Canada. So make a note. And our uh, episode for Values for Life series is um, on episode 32 on joy.
तो हमारा जो अगला एपिसोड होगा
Its name is Harsh or Maja in uh, Hindi.
32 एपिसोड होगा जॉय के ऊपर, और जिसका नाम है हर्ष, या उसको हम मजा भी कह सकते हैं।
But uh, for spiritual um, insight on joy, we'll have Rajni Didi.
ये जो एंजॉय के बारे में हम बात करेंगे, ये रजनी दीदी बात करेंगी इसके बारे में।
Uh, she'll be speaking first time in this series. Uh, she's the national coordinator of the Brahma Kumaris in Japan and Philippines.
रजनी दीदी नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं ब्रह्मा कुमारी की जापान में और
And in order to accommodate that time of Japan and most of the Asian countries, the time is slightly different.
जापान और एशियन कंट्रीज की जो ये हैं, समय जो है थोड़ा सा अलग होगा।
This happens on February, Sunday, morning time.
ये दो हफ्तों के बाद है, समय यो, यो समय लिख लें तो
That makes it 12:30 p.m. for Japan, 2:30 p.m. for Australia, and that also makes for West Coast US and Canada, 5th of February, morning 7:30 p.m.
west coast US और कनाडा 5 फरवरी को जो है सुबह साढ़े छह बजे।
So
हाँ जी,
and uh, just quickly want to share that we will be starting on the spiritual power called within, and we are starting with power to withdraw or detach.
और मैं बताना चाहूँगी, हम बात शुरू कर रहे हैं स्पिरिचुअल पावर के बारे में। Power to withdraw, Saturday thirteen February Sunday morning सुबह 10 बजे ईस्ट कोस्ट इंडिया के यहाँ
Um, it's happening on 13th of February, Sunday morning, 10 a.m. West Coast, US, Canada. That's West Coast, 8:30 p.m. India, and 5 US or Canada.
के हिसाब से, और 8:30 पीएम
So with Sister Judy Johnson from Halifax, Canada.
हम कनाडा से शुरू कर रहे हैं, जो सिस्टर जूडी जॉनसन जो हैं हैलीफैक्स कनाडा से हमें ज्वाइन करेंगे।
Please note you can join us then. You can get information about all our programs on our website.
हमें आप जरूर हमारे साथ जुड़ें और सारे इंफॉर्मेशन जो है वो आप ले सकते हैं VIHASA dot in और Brahma Kumaris Vancouver dot Brahma Kumaris dot C A और सारे वीडियोस जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल सकते हैं।
Uh, that's vihasa.in and vancouver.brahmakumaris.ca. You can also find all the videos on our YouTube channels. So thank you very much. Over to Manoj.
Thank you, Anu sister. So I hope we can spend a few minutes in meditation with around.
Thank you. Over to Manoj brother. हम थोड़ा सा टाइम जो है वो मेडिटेशन में लग सक लगा सकते हैं।
So we'll play some soft music.
थोड़ा सा सॉफ्ट म्यूजिक चलाएँ और हम थोड़ा सा मेडिटेशन करें, नहीं तो sister क्लाउडिया जो हैं वो अ, दृष्टि दे सकते हैं।
Otherwise, Sister Claudia can take over and give some drishti to all the participants. Fine. So we are having drishti from the Supreme Being direct.
वो बहुत ही
Thank you.
तो हमारे को जो दृष्टि है वो सुप्रीम से ही मिल सकती है।
Play some music.
अ, थोड़ा सा म्यूजिक हम चलाएँगे।
I think Anu sister Santosh Didi is back, so we'll just focus on her. Yeah, thanks.
संतोष दीदी आ गए हैं तो हम उन पर फोकस करते हैं।
So thank you so much, Santosh Didi.
Thank you Santosh बहन, आपका बहुत बहुत हम आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.